हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। आज इस वीडियो में हम देखने वाले iOS 17 developer beta 1 जो आया है या iOS 17 जो आया है, इसके अंदर क्या कुछ आपको मेजर फीचर्स देखने मिलने वाले हैं, आपको अपडेट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, और छोटे छोटे जो फीचर्स है इसके अंदर उसकी वीडियो जो है मैं बाद में बताऊंगा आपको बना के। अभी फिलहाल ये अपडेट किन फोन पे सपोर्टेड है, इसका साइज क्या है, इसमें Battery health पे नुकसान क्या है और मेजर फीचर्स जो है इसको इस वाले वीडियो के अंदर हम कवर कर लेते। तो ये जो है iOS 17 का डेवलपर बेटा 1 है और जिन फोन के ऊपर ये नहीं आने वाला है वो बता देता हूँ मैं आपको। तो गाइज ये है वो तीन बदनसीब फोन, आईफोन 8, 8 प्लस और आईफोन 10 या iphone x जिसको लोग बोलते हैं, 10 ही है वो, एक्स नहीं है। लेकिन इन तीनों फोन्स के ऊपर जो है ये अपडेट नहीं आएगा। इसके अलावा हर किसी फोन के ऊपर जो iOS 16 चला रहा था अपने ऊपर, उसके ऊपर iOS 17 का अपडेट देखने मिलेगा। यानी कि आईफोन 10R से लेके आईफोन 14 प्रो मैक्स तक, iPhone 10s, 10s max, फिर उसके बाद जो है iPhone 11 की सीरीज, 12 की सीरीज, 13 की सीरीज, 14 की सीरीज, सबके लिए जो है iOS 17 का अपडेट आपको देखने मिलेगा। अब ये जो अपडेट है दोस्तों, जो मैंने अपने iPhone 14 प्रो मैक्स पे इंस्टॉल किया हुआ है, ये है इसका डेवलपर बेटा 1। जो अपडेट का साइज आया है वो है 6.19 जीबी का। कुछ लोगों को 2 जीबी देखने मिला है। उसका रीजन ये है कि जो लोगों ने, जैसे मैंने स्टेबल वर्जन 16.5 से जो है इस पे लेके आया अपने फोन को, तो 6.19 जीबी था। कुछ लोगों ने डेवलपर बेटा से iOS 17 के डेवलपर बेटा पे गए, 16 के डेवलपर बेटा से, तो उनको दो ढाई जीबी का अपडेट देखने मिलेगा। कोई फर्क नहीं पड़ता अपडेट का साइज क्या है, अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आपको इंस्टॉल करना है। बस यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अपडेट का साइज जो है काफी बड़ा और काफी मैसिव है। अब यहाँ पे जो अपडेट का साइज आपने देखा, इसके अंदर चेंजेस क्या क्या आए हैं build number के अंदर, storage के अंदर, वो देख लीजिए, उसके ऊपर ही आपको समझ में आ जाएगा आपको अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए नहीं करना चाहिए। अब यहाँ पे iOS version जो था अपडेट के पहले वो 16.5 था, अवेलेबल फ्री स्पेस था 778 जीबी मेरे iPhone 14 प्रो मैक्स 1 टेराबाइट वाले के अंदर, modem फर्मवेयर था 1.70.02। अभी जो अवेलेबल फ्री स्पेस है 778 जीबी से घटकर हो गया है 728 जीबी, तो 40 से 50 जीबी जो है हवा हो गया storage. वो क्यों हुआ, storage बग है या नहीं, वो आगे हम चेक करेंगे। storage बग रहता ही जनरली वाले अपडेट्स के अंदर, वो भी चीज हम आगे चेक करने वाले हैं। अपडेट के बाद जो build number है उसके एंड में वी है, वी हमको जनरली देखने नहीं मिलता, लेकिन क्योंकि बहुत ही अर्ली बेटा है तो यहाँ पे वी है, वी के बाद जो है धीरे धीरे करके डी आएगा, उसके बाद ए आएगा, उसके बाद फाइनल स्टेबल वर्जन आएगा आपको सितंबर में। और अगर आप पब्लिक बेटा के लिए वेट कर रहे हो तो अगले महीने जुलाई के महीने में आ जाएगा। अभी फिलहाल आपको डेवलपर बेटा और उसके अपडेट देखने मिलेंगे। अपडेट के बाद जो modem फर्मवेयर है वो भी थोड़ा सा अलग आपको लगेगा, 2.02.00-1। तो यहाँ पे काफी सारे चेंजेस इसके अंदर भी फ्यूचर में हमको देखने मिलने वाले हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता हूँ about SBI simply click credit card. ये बहुत ही कमाल का क्रेडिट कार्ड है जिसको ज्वाइन करती है आपको फाइव हंड्रेड रुपीज का अमेजॉन गिफ्ट वाउचर मिलता है, साथ ही आपको 10 टाइम्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं on online shopping websites like Amazon. और अमेजॉन पे आप लोग शॉपिंग करते हो तो आपको पता ही होगा कि एसबीआई के कार्ड्स पे वहां पे हमेशा ऑफर होते हैं। और इस क्रेडिट कार्ड की खास बात यह है कि जैसे आप ज्वाइन करते हो तो आपको फोर नाइनटी नाइन ज्वाइनिंग फीस तो देनी है, लेकिन आपको सामने उसके अमेजॉन का फाइव हंड्रेड का गिफ्ट वाउचर मिलता है, जिससे वो फी जो है कंप्लीटली जीरो हो जाती है। इस क्रेडिट कार्ड की खास बात यह है कि ऑनलाइन रिटेलर्स जैसे Amazon, Apollo 24/7, book my show, Cleartrip, easy diner, Lenskart और नेटमेड्स, इन जैसे और भी रिटेलर्स पे शॉपिंग करने पे आपको 10 टाइम रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं। और किसी और स्पेंड पे एवरी हंड्रेड रुपीज पे एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है। और इन वेबसाइट को छोड़ के ऑनलाइन किसी और वेबसाइट पे शॉपिंग करेंगे तो 5 टाइम्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं। 1% फ्यूल सरचार्ज वेवर भी मिलता है और 1 लाख स्पेंड करने पे क्लियर ट्रिप का ई वाउचर मिलता है of two thousand rupees. इस कार्ड की रिन्यूअल फीस सिर्फ four ninety nine rupees per year, लेकिन वो भी वेवर ऑफ हो जाती है अगर आप पूरे साल में एक लाख से ज्यादा स्पेंड करते हो तो। तो अगर आपको इस क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करना है अभी के अभी, जो कि बहुत ही सिंपल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पे क्लिक करो, जो स्टेप्स दिए गए उनको फॉलो करो और ये कार्ड बहुत ही जल्दी आपका हो जाएगा। अब यहाँ पे इस वाले अपडेट में क्या कुछ नया है, जो मेजर फीचर्स है जो इसके पहले वाले वीडियो में ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ लेकिन उसको डेमोन्स्ट्रेट नहीं किया, वो यहाँ पे मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके बताता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज जो है वो विजिट के अंदर चेंजेस है। अब यहाँ पे विजिट जो है उसके अंदर आपको इंटरेक्टिव विजिट्स देखने मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये होम कंट्रोल है, अब ये होम वाला विजिट जो है हम हमारे होम स्क्रीन के ऊपर लगा देते हैं, यहाँ पे डन कर देते हैं। तो यहाँ पे ये होम वाले विजिट को यहीं से टैप करके हम इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी हमको ऑन करना है वहीं से टैप किया, ऑन हो गया। वहां पे ऐप ओपन करने की अलग से जरूरत नहीं है। और फॉर एग्जाम्पल ये रिमाइंडर वाला विजिट भी आप देख सकते हो। अब यहाँ पे रिमाइंडर जो है यहीं से इसको आप टिक कर सकते हैं, रिमाइंडर ऐप ओपन करके इसको इस्तेमाल करने की जरूरत आपको नहीं है, अपडेट करने की जरूरत नहीं है। तो ये एक अच्छी चीज एप्पल ने यहाँ पे लेके आया है। अगली चीज है गाइस न्यू वॉलपेपर्स। तो नए वॉलपेपर्स ऑब्वियसली बात है आएंगे ही, नया iOS वर्जन आएगा। तो यहाँ पे ये नया वॉलपेपर है, देखने में अच्छा है, लेकिन और भी नए वॉलपेपर जो है वो हम चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे प्लस आइकन पे टैप कर लेते हैं। यहाँ पे आपके फीचर, सजेस्टेड फोटोज वगैरह छोड़ दीजिए। यहाँ पे वेदर एंड एस्ट्रोनॉमी में देखते हैं कुछ नए अपडेट्स है या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप नए वॉलपेपर जो है वेदर एंड एस्ट्रोनॉमी में आ गए। अब इसके अंदर आप स्टाइल में स्विच भी कर सकते हैं, जैसे मून का डिटेल, अर्थ, मार्स, काफी सारे अलग अलग प्लैनेट जो है आपको देखने मिलेंगे। तो यहाँ पे पूरा सोलर सिस्टम जो है आपको मिल जाता है आपके आईफोन के लॉक स्क्रीन के ऊपर। इसको कैंसिल कर देता हूँ। अब यहाँ पे कलाइडोस्कोप करके लिखा हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं आप इसके अंदर भी काफी सारे अलग अलग वॉलपेपर्स है। अगर आपको इस टाइप के वॉलपेपर्स पसंद है तो ये आप चूज कर सकते हैं और इसमें भी अलग अलग स्टाइल्स आपको देखने मिल जाएंगे। इसके नीचे जाते हैं तो इमोजीज के अंदर आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत चेंजेस वाले वॉलपेपर है, इसके अंदर ज्यादा डिटेल में मैं जाना नहीं चाहूंगा। यूनिटी वाले जो वॉलपेपर्स है वो यहाँ पे है, फिर ये एलजीबीटी वाले है वो तो पहले से ही थे। यहाँ पे कलर्स के अंदर जो है वॉलपेपर में चेंज नहीं है, लेकिन यहाँ पे कलेक्शन के अंदर वॉलपेपर के अंदर यहाँ पे iOS 17 से रिलेटेड वॉलपेपर ऐड किया गया। अब इसके अंदर एक चीज है कि यहाँ पे आप टैप करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक लाइट और डार्क मोड के ऑप्शन देखने मिलते हैं। अगर आप डार्क रखेंगे तो डार्क मोड में हमेशा रहेगा वॉलपेपर, लाइट रखेंगे तो हमेशा लाइट मोड, और ऑटोमेटिक पे रखेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपके फोन के डार्क और लाइट मोड के हिसाब से एडजस्ट होते रहेगा। अब यहाँ पे ये लाइट मोड में है मेरा फोन, डार्क मोड में एक बार डाल के देखते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं ये डार्क मोड में है, और यहाँ पे अगेन मैं इसको लाइट मोड करता हूँ तो लाइट मोड पे आता नहीं। तो ये सारे बग्स है जो iOS 17 के साथ आपको थोक के भाव में देखने मिलेंगे क्योंकि ये बेटा वर्जन है। वॉलपेपर में अगर आप कस्टमाइज में जाते हो तो यहाँ पे अगर आप इस पे टैप करते हो तो अभी यहाँ पे आपको थोड़े और जो है ऑप्शंस और ट्वीकिंग वाले देखने मिलेंगी। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ से इसका साइज वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं अलग अलग फॉन्ट में, जो भी आपको फॉन्ट पसंद है वो चूज करके फिर आप इसका साइज जो है अलग से एडजस्ट भी कर सकते हो। तो ये सारे माइन्यूट चेंजेस है और ये हम आगे डिटेल में चेक करेंगे जब हम फुल फ्लेज वीडियो बनाएंगे इसके फीचर्स के ऊपर। अब यहाँ पे इस वाले अपडेट में एप्पल एक नया फीचर ऐड किया है, वो है स्टैंड बाय मोड। अब स्टैंड बाय मोड क्या है वो समझा देता हूँ आपको। इस टाइप का एक मैगसेफ वाला चार्जिंग डॉक आपके पास होना चाहिए। अगर ये वाला आपको लेना है जो मेरे पास है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में और एक कूपन कोड भी है, इसके ऊपर आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। एल्यूमिनियम बॉडी का बना हुआ है और काफी हाई क्वालिटी मटेरियल है और मैगसेफ कंपैटिबल भी है। तो इसके ऊपर आपको अपने आईफोन को जो है हॉरिजॉन्टल पोजीशन में चिपका देना है और जैसे ही आपका आईफोन यहाँ पे हो जाता है कनेक्ट और हॉरिजॉन्टल पोजीशन में रहता है, यहाँ पे ये स्टैंड बाय मोड में चला जाता है। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे एक क्लॉक आपको नजर आ रहा है, कैलेंडर नजर आ रहा है, ये बेड साइड पे आप रख सकते हैं। इस तरीके का आपको देखने मिलेगा। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स है, बहुत सारे अलग अलग इसमें फीचर्स है। और आपके रूम में जब कंप्लीटली अंधेरा रखेंगे आप तो इस टाइप का जो है रेड कलर का ये स्टैंड बाय मोड आपको देखने मिलेगा, जिससे आपकी आंखों को बिल्कुल भी तकलीफ ना हो। और स्टैंड बाय मोड में सिर्फ क्लॉक और कैलेंडर नहीं बल्कि बहुत सारे फीचर्स है। कैलेंडर में भी आप स्वाइप करके यहाँ पे आपका टेम्परेचर, लोकल वेदर वगैरह देख सकते हैं। क्योंकि ये थोड़ा बगी है, अभी नया नया अपडेट आया है, इसलिए ये सारी चीजें आपको इस तरीके की देखने मिलेगी। बाकी आपकी टू डू लिस्ट ये सारी चीजें भी देखने मिलेगी। और क्लॉक पे भी आप स्वाइप कर सकते हो और यहाँ पे भी आपको मल्टीपल ऑप्शन देखने मिलेंगे जो कि फिलहाल जो है सही से काम नहीं कर रहे। यहाँ पे देखिए स्टॉक्स जैसा मुझे कुछ नजर आ रहा है और यहाँ पे क्लॉक का भी अलग एक स्टाइल है। इसको प्रेस एंड होल्ड करके आप चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे स्मार्ट रोटेट और विजिट सजेशन का भी ऑप्शन है। चाहे तो यहाँ पे प्लस आइकन पे टैप करके आपको जो भी विजिट लगाना है वो आप स्टैंड बाय मोड में लगा सकते हो। अब यहाँ पे मैंने बैटरी वाला विजिट लगा दिया तो ये भी आपको देखने मिलेगा। और स्टैंड बाय मोड में अगर आप राइट टू लेफ्ट स्वाइप करते हो तो यहाँ पे आपके जो फोटोज वगैरह है वो देखने मिलेंगे। इस टाइप का भी क्लॉक का इंटरफेस आपको देखने मिलेगा और इसके अंदर भी स्वाइप करके आप अलग अलग क्लॉक स्टाइल और वर्ल्ड क्लॉक वगैरह भी सेट कर सकते हैं। तो ये भी काफी सही चीज है। और इसके अंदर एक चीज ऐसी है, स्टैंड बाय मोड सेटिंग्स के अंदर जाके आप एक्सेस करेंगे तो यहाँ पे आपको और ऑप्शन देखने मिलेंगे, जैसे stand by mode on off कर सकते हैं आप, यहीं से हमेशा ऑन रखने की जरूरत नहीं है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है तो उसके अंदर इंटेलिजेंट स्टैंड बाय मोड जो है वो ऑफ भी आपका हो जाएगा, यानी कि अगर वहां पे कोई अटेंशन डिटेक्ट नहीं हुआ तो स्टैंड बाय मोड ऑफ भी हो जाएगा। तो ये फिर काफी सही चीज है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाले फोन्स के लिए। और इसके अंदर नाइट मोड का भी ऑप्शन है, जहां पे रेड टेंट जैसे मैंने आपको बताया अंधेरा करने पे आता है, और मोशन टू अवेक भी है, यानी कि हाथ पैर कुछ आप हिलाएंगे अपने रूम में घूमेंगे तो वहां पे स्टैंड बाय मोड ऑन हो जाएगा, और जब जब सो चुके हो उस टाइम पे स्टैंड बाय मोड ऑफ भी हो जाएगा। तो काफी इंटेलिजेंट है। अब यहाँ पे जो नया फीचर आया है जो कि काफी देखने में अच्छा एस्थेटिकली प्लीजिंग है, वो है आपके कॉन्टैक्ट कार्ड। तो यहाँ पे जब आप पहली बार अपने फोन के कॉन्टैक्ट ओपन करेंगे तो इस टाइप का आपको देखने मिलेगा, इस टाइप का स्प्लैश स्क्रीन आपको देखने मिलेगा, जहाँ पे share your name and photos with friends करके लिखा आ रहा है। इसको आप कंटिन्यू करके सेटअप कर सकते हो। और यहाँ पे सेटअप का इंटरफेस कैसा है वो एक्चुअल मैं आपको बताता हूँ। मैं तो यहाँ पे मैं अपने कॉन्टैक्ट कार्ड को ओपन करता हूँ जिसको मैंने ऑलरेडी सेटअप कर लिया है, और यहाँ पे मैं आप टैप करता हूँ एडिट के ऊपर। एडिट के अंदर अगेन मैं यहाँ पे एडिट पे टैप करता हूँ तो यहाँ पे इस तरीके का आपको ऑप्शन देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे सिंपल इस तरीके से रख सकते हो, कोई फोटो रख सकते हो या फिर क्रिएट न्यू कर सकते हो। क्रिएट न्यू में जब जाएंगे तो कैमरा से आप अपनी फोटो ले सकते हो। फोटोज, मेमोजी, मोनोग्राम का ऑप्शन है। मेमोजी के अंदर अपनी इमोजीज वगैरह जो बनाना बनाओ, या फिर फोटोज में चले जाओ। फोटोज में जाके अपनी फोटो एल्बम में से कोई भी एक फोटो आप सिलेक्ट कर लो, जैसे ये वाली, और यहाँ पे आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। आपको डेप्थ इफेक्ट चाहिए नहीं चाहिए वो भी चूज कर सकते हो, और इसके अंदर आप जो है अलग अलग फिल्टर्स भी लगा सकते हो, pinch to crop and zoom कर सकते हो। और उसके बाद जब डन पे आप टैप करेंगे तो इस तरीके का कॉन्टैक्ट कार्ड आपका बना हुआ आपको देखने मिलेगा। और यहाँ से आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जैसे कॉन्टैक्ट फोटो आपको चेंज करिए तो वो पोस्टर आपको चेंज करना है तो वो भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पे कुछ और लिखना है तो वो भी लिख सकते हो। इसका फॉन्ट साइज, कलर वगैरह ये सारी चीजें भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसका फायदा क्या? इसका फायदा ये है कि जब कोई आपको कॉल करेगा और उसका भी कॉन्टैक्ट कार्ड उसने सेटअप करके रखा है तो इस तरीके का कॉन्टैक्ट कार्ड आपको देखने मिलेगा। तो यहाँ पे आप एक्सेप्ट कर सकते हो, डिक्लाइन कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कॉलिंग का इंटरफेस भी नया है, स्पीकर, ऐड कॉल, कीपैड और म्यूट वाले ऑप्शन भी यहाँ पे नए आपको देखने मिलेंगे। तो जिससे भी आप बात कर रहे हो उसके साथ इस तरीके का आप जो है इमेज वगैरह उसका देख सकते हैं, अगर वो आपके साथ शेयर करना चाहता है तो। और यहाँ पे कॉलर की इन्फॉर्मेशन आपको देखनी है तो ये आई बटन प्रेस करके आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे एक और फीचर है जो कि है वॉइस मेल ट्रांसक्रिप्शन। यहाँ पे अगर आपने फोन किसी का नहीं उठाया और फोन चला जाता है वॉइस मेल पे, जो कि यहाँ पे अपने यहाँ काम नहीं करता है, तो वहाँ पे जो कुछ वॉइस मैसेज वो भेजेगा आपको यहाँ पे लाइव ट्रांसक्रिप्शन आपको लिखा आ जाएगा। ताकि वॉइस मेल आपको सुनने की जरूरत नहीं, आप बिना फोन उठाए ही पढ़ सकते हैं कि सामने वाला क्या बोलना चाह रहा है। तो ये भी काफी सही फीचर है। आई होप कि यहाँ पे भी जल्दी आ जाए अपने यहाँ। एक और नया फीचर आया है जो फिलहाल अभी ठीक से काम नहीं करा, वो है कॉन्टैक्ट कार्ड शेयरिंग। तो यहाँ पे दोनों फोन को आप नजदीक ला सकते हैं और आपके कॉन्टैक्ट के साथ अपना कॉन्टैक्ट कार्ड आप शेयर कर सकते हैं। आपका कॉन्टैक्ट कार्ड दूसरे फोन पे डायरेक्टली दिखा देगा। एक और चीज न्यू आई है वो है एयर ड्रॉप। जब आप किसी को करते हैं और वो बंदा ऑफिस से या घर से बाहर चला जाता है, आपसे दूर चला जाता है, तो इंटरनेट के ऊपर भी वो एयर ड्रॉप की फाइल आपके फोन में ट्रांसफर कर दी जाएगी। अब यहाँ पे गाइस सीरी के लिए भी चेंजेस आ गए हैं। सीरी में हे सीरी बोलने के अंदर सिर्फ सीरी बोल सकते हो आप, सीरी प्ले सम म्यूजिक। तो यहाँ पे ये सुनना चाहिए, लेकिन मेरे वाले में सुन नहीं रहा है क्योंकि हे सीरी का ही ऑप्शन है। यहाँ पे मैं सीरी के सेटिंग्स में भी जाके देख चुका हूँ, सीरी बोलने पे भी ये काम करेगा फ्यूचर अपडेट्स के अंदर, अभी फिलहाल ये काम नहीं कर रहा है। अब आई मैसेजेस या मैसेजेस के अंदर भी काफी सारे चेंजेस है। अगर यहाँ पे सर्च में जाते हैं तो सर्च फिल्टर्स जो है अब आप अप्लाई कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप फोटोज वगैरह जो है सर्च कर सकते हैं, जो भी मैसेजेस के अंदर आए सारे फोटोज सामने आ जाएंगे। तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट है। मैसेज का आपको रिप्लाई करना है तो यहाँ पे डायरेक्टली टैप करके आप जो है अब रिप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे रिप्लाई के अंदर ही आप प्लस आइकन पे अगर आप टैप करते हैं तो यहाँ पे आपको आपके सारे एप्लीकेशन मिल जाएंगे, जैसे आपका कैमरा है, फोटोज है, स्टिकर्स है, ऑडियो है, लोकेशन है एंड मच मोर। तो ये सारी चीजें देखने मिलेगी। और लोकेशन पे टैप करके आप अपनी करंट लोकेशन जो है वो शेयर कर सकते हैं सामने वाले को। इसके अलावा लोकेशन के अंदर चेक इन का भी ऑप्शन आने वाला है, उसके बारे में मैंने पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि आप कहीं से आ रहे हो, आपको घर वालों को बताना है तो चेक इन जो है आप वहाँ पे एनेबल कर सकते हो। तो जहाँ पे जिस टाइम पे आप पहुंचेंगे वहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे देगा आपको, और अगर आप लेट हो तो वो भी उनको बता देगा ताकि वो फिक्र ना करे। इसके अलावा गाइस यहाँ पे स्टिकर्स का भी ऑप्शन आया हुआ है। आप स्टिकर्स जो है आप अपने मनपसंद बना सकते हो या फिर इनमें से कोई स्टिकर्स आप चूज कर सकते हो। और न्यू स्टिकर पे अगर हम चले जाते हैं तो यहाँ पे फोटोज के अंदर जाके आप लोगों में से भी किसी का स्टिकर जो है बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं बच्ची का फोटो है, इसको सिलेक्ट कर दिया इसने, ऐड स्टिकर पे टैप कर दिया, अब ये स्टिकर यहाँ पे बन जाएगा। ऐड इफेक्ट कर सकता हूँ यहाँ पे मैं और आउटलाइन बना सकता हूँ, कॉमिक, पफी, शाइनी, जो मुझे स्टिकर यहाँ पे देना है करके। जैसे मैंने यहाँ पे आउटलाइन सिलेक्ट कर दिया, डन पे टैप कर सकता हूँ। अब ये स्टिकर जो है ना सिर्फ मैं मैसेजेस के अंदर बल्कि कहीं भी किसी को भी व्हाट्सएप वगैरह के अंदर शेयर कर सकता हूँ। इसके अलावा गाइस एक जर्नल एप्लीकेशन भी है जो एप्पल लेके आने वाला है आगे वाले अपडेट्स के अंदर, जिसके अंदर जैसे आप डायरी लिखते थे वैसे ही जर्नल जो है आप लिख पाएंगे। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए इसके पहले वाला वीडियो जो है वो देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। फिलहाल वो एप्लीकेशन अवेलेबल नहीं है। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो देख लेते हैं, जैसे Battery health, ये बहुत ही क्रिटिकल चीज है। अपडेट करने के बाद तीन percent battery health directly drop हो गई, आपको पता ही है हंड्रेड परसेंट पे रखता हूँ, लेकिन जब भी बेटा वर्जन आता है तो मैं इंस्टॉल करता हूँ, उसके बाद ninety seven, ninety five, ninety one तक भी Battery health ड्रॉप हो जाती है। इसमें फोन ओवर हीटिंग होने का बहुत ज्यादा चांस होता है, फोन की Battery health गिरने का चांस होता है, फोन की बैटरी लाइफ कम होने का चांस होता है। तो बेटा वर्जन जो एकदम इनिशियल अर्ली बेटास होते हैं उसको इंस्टॉल करने के पहले ये चीज का ध्यान रखना। वैसे हंड्रेड परसेंट से कम हो ही चुकी होगी, तभी यहाँ पे रिकैलिब्रेट करके इसने बता दिया। अब इसको मेंटेन करने का टाइम नहीं है, अब नए iPhones को इस्तेमाल करने का टाइम है मेरे लिए। लेकिन आप जो है अपने आईफोन को अगर हंड्रेड परसेंट पे रखना चाहते हैं तो पहले जो अर्ली बेटास है उससे थोड़ा बच के रहिए, अदरवाइज रिकैलिब्रेट हो जाएगी बैटरी और कम दिखाएगा, बाद में आपको टेंशन आ जाएगा। अभी जनरल Performance की बात करते गाइस, तो जनरल Performance बहुत बुरा है इस अपडेट का, बहुत ज्यादा ग्लिचेस है। फोन आ रहा है तो डिस्प्ले पे जो है कॉन्टैक्ट का नाम नहीं आ रहा है, कॉन्टैक्ट कार्ड ओपन नहीं हो रहा है, इस सब बातों का आप ध्यान रख लेना। बैटरी लाइफ भी जो है पुअर देखने मिलेगी और यहाँ पे हंड्रेड आपको ग्लिचेस देखने मिलेंगे। लेकिन अच्छी बात यह है यहाँ पे कि बैंकिंग एप्लीकेशन जो है ऑलमोस्ट सारे सही से काम कर रहे हैं। जो बैंक मेरे पास है वो मैं आपको बता रहा हूँ, इसके अलावा मैं आपको बता नहीं पाऊंगा। ट्रेडिंग एप्लीकेशन, बैंकिंग एप्लीकेशन मेरे सही से चल रहे हैं। आप भी अपने फोन में डाउनलोड करते हैं तो फिर आपको मुश्किल इस पे आ सकती है। तो मेक श्योर कि आप बैकअप बना ले किसी और फोन पे। अगर नहीं है एक ही फोन है आपके पास तो बेटर है कि अभी फिलहाल बेटा वर्जन ना इंस्टॉल करें और मेरे वीडियोस देख के आप इसको एंजॉय करें। अब यहाँ पे गीक बेंच के स्कोर जो है हम देख लेते हैं। Performance तो आपको बता चुका हूँ कि खराब है, तो गीक बेंच के स्कोर में देख लेते हैं कि कम हुआ है ज्यादा हुआ है, वो भी चेक करना बहुत जरूरी है। तो हिस्ट्री में लेके चलता हूँ, सीपीयू स्कोर देखते हैं। तो लास्ट अपडेट जो आया था नाइनटीन्थ ऑफ मे को आया था, ये स्टेबल वर्जन था पब्लिक का, 1882 और 5309 सिंगल और मल्टी कोर का स्कोर था, और आज है 1902 और 5456। तो यहाँ पे डेफिनेटली सिंगल और मल्टी कोर का स्कोर जो है वो बढ़ गया है सीपीयू के मामले में। और वही चीज अगर हम देखते हैं कंप्यूटेशनल बेंचमार्क की तो 15,307 था और आज का जो स्कोर है वो 15,464 है। तो यहाँ पे दोनों ही जो Performance है सीपीयू के और जीपीयू के वो एप्पल ने यहाँ पे एनहांस किया। तो ये सारी चीजें होंगी जहां पे आपका Performance बढ़ेगा, घटेगा, ग्लिचेस रहेंगे, तो ये सारे ट्रेड ऑफ्स है एक बेटा वर्जन इंस्टॉल करने के। तो ये थे गाइस iOS 17 के मेजर फीचर्स, लेकिन इसके अंदर बहुत सारे अनगिनत ऐसे फीचर्स है जो यहाँ वहां हिडन है, वो एक एक फीचर मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा अगले वीडियो में, तो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.